माय डियर स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे BSc first year maths first paper की यूनिट फर्स्ट। तो पिछली वीडियो में हमने Labniz Pramey सिद्ध कर लिया था। आज हम, आज की वीडियो में जो हम करेंगे वो क्वेश्चन मतलब Labniz Pramey से क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। अब जैसे कि ये है प्रश्न पहला, तो इसमें y, y is equal to x cube into e raise to the power a x हो तो बाई एन ज्ञात करो। अब ये अपन को बाई एन ज्ञात करना है, तो पहले दिया क्या है, ये दिया है कि y is equal to x cube into e raise to the power a x. अब हम जो ये है बाई का एक्स के सापेक्ष एन बार अवकलन करेंगे इसका समीकरण एक का, या फिर कुछ भी समीकरण एक देना हो तो दे दो, नहीं देना तो अपन डायरेक्ट लिख देंगे एक्स के सापेक्ष एन बार अवकलन करने पर। तो एन बार अवकलन करेंगे d n y is equal to d n x cube into e raise to the power a x, ये है। तो इसमें अपन को जो Labniz Pramey होता है उसमें दो पद की आवश्यकता होती है, दो है ना, तो दो इनको कर लो। पहला इसको मान लो e raise to the power a x को, और जो दूसरा है उसको एक्स क्यू मान लो। अब हम Labniz Pramey से सिद्ध करेंगे। तब Labniz Pramey से, Labniz Pramey क्या होता है, फर्स्ट का अवकलन एन बार और second plus N C one d n minus one first d second plus N C two d n minus two first d square second plus N C three d n minus three first d cube second plus zero. ठीक है, तो अब इनका यहाँ पे मान रख दो, जो फर्स्ट की जगह ई ए एक्स और सेकंड की जगह एक्स क्यू, तो D N, D N first e raise to the power a x और सेकंड एक्स क्यू, सबके मान रख दिए तो इतना आ गया। फिर ठीक है, अब आगे करेंगे, जब डी एन का ई ए एक्स में करेंगे तो ई ए एक्स ज्यों कहते हैं, क्योंकि ई एक्स की यदि अवकलन करते हैं तो ई एक्स ही आता है। लेकिन अब जो ए एक्स है, अब इसका करेंगे फिर से तो a raise to the power n करेंगे। जब एन पार एन बार करेंगे तो a raise to the power n e a x और एक्स क्यू जो कहते हैं लिख देंगे। अब एन सी वन मतलब इसमें अपन को फैक्टोरियल तोड़ना है, तो n upon one factorial one ही आएगा फिर। ठीक है, एन अपॉन वन। अब अपन को ई ए एक्स का एन माइनस वन बार अवकलन करना है, तो आएगा ई ए एक्स और ए एन माइनस वन, मतलब ए का फिर से ए एन माइनस वन बार अवकलन करेंगे तो ए एन माइनस वन ही आएगा। अब एक्स क्यू का मतलब दूसरा जो पद है उसका अवकलन करना है डी एक्स क्यू, तो एक्स क्यू को करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। फिर अब ये N C two d n minus one d n minus two e raise to power a x और डी स्क्वायर एक्स क्यू, तो एन सी टू इसके फैक्टोरियल तोड़ेंगे तो आएगा n n minus one two into one. अब जी आएगा और d n d square x cube, तो एक्स क्यू का करेंगे तो ये मतलब दो बार अवकलन करना है एक्स क्यू का, तो थ्री एक्स स्क्वायर आ आएगा। फिर थ्री एक्स स्क्वायर का एक बार और करेंगे तो सिक्स एक्स आ जाएगा। अब ये एन सी थ्री मतलब तीन बार अब अपन को फैक्टोरियल तोड़ना है, तो n n minus one n minus two three two one, ये इसके फैक्टोरियल टूट गए। अब अपन को एन माइनस थ्री बार ई ए एक्स का अवकलन करना है, तो ई ए एक्स यहाँ पे तीन बार ये अपन के फैक्टोरियल टूट गए, n n minus one, n minus two, three two one. अब ई एक्स का गया तो ए का एन माइनस थ्री बार अवकलन करेंगे तो a n minus three into e raise to the power a x. और यहाँ पे अपन को कितने तीन बार अवकलन करना था, काय का, एक्स क्यू का, तो थ्री, थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, फिर सिक्स एक्स आएगा, फिर एक्स आएगा, मतलब तीन बार अवकलन करेंगे तो एक्स मतलब सिक्स आएगा ओनली, ये सिक्स आ गया। फिर इसमें से सब, सब में से अपन ने e raise to the power a x को कॉमन ले लिया तो कितना बचा, ए एन एक्स क्यू, ये वाला ये बचा और ये बचा, और इसमें से ये चला जाएगा तो n upon one a raise to the power n minus one और थ्री एक्स स्क्वायर, सब में से अपन ने कॉमन ले लिया तो इतना बचा। फिर ठीक है, ये एन बाई टू टू था और सिक्स एक्स था तो टू से सिक्स एक्स को अपन ने कट कर दिया, और ये सिक्स था और ये सिक्स था इसको भी कट कर दिया तो ये बचा e raise to the power a x bracket के अंदर a n x cube plus three n a n minus one x square. अब मतलब इनको साथ में लिख दिया तो इतना बचा। फिर ये इसका आंसर हो गया क्वेश्चन का। अब आप लोग देख लेना, जहाँ समझ में ना आए तो फिर कमेंट करके बताना, लेकिन हमने पूरा करवा दिया है। ऐसे ही जितने भी क्वेश्चन हो वो आपको सॉल्व करना है, ठीक है। ये तो आ गया होगा समझ में, कॉमन लेके अपन को डायरेक्ट अपन को पदों में जमा देना है ताकि वो सही रहे, उसका आंसर भी सही है।